बड़ी आसानी से और तुरंत बन जाने वाली आलू मटर की सब्ज़ी सभी के घरों में अक्सर बनाई जाती हैं। तो मैं इस सब्ज़ी को कैसे बनाती हूँ, आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। Hello everyone, welcome back to my channel smart cooking with Priyanka. मैं प्रियंका चौधरी। तो मटर आलू की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिया है एक पैन और मैं इसमें डाल रही हूँ तीन से चार बड़े चम्मच सरसों का तेल। सरसों का तेल गर्म होते ही मैं इसमें डाल दूँगी कुछ खड़े गरम मसाले, जैसे जीरा एक बड़ी चम्मच, तीन लौंग, एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची। और इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और मैंने इसमें डाला है लगभग एक छोटा चम्मच हींग और इसे भी हम मिक्स कर लेंगे। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ तीन मीडियम साइज़ के प्याज और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और लगभग दो मिनट फ्राई करने के बाद हम इसमें डाल देंगे तीन हरी मिर्च, जिसे मैंने लंबाई में काट लिया है। तो मिर्च भी मैंने डाल दिया और इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ़ टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो तीन से चार मिनट तक प्याज को इसी तरह हम चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। तीन से चार मिनट के बाद हम प्याज हमारा सॉफ्ट हो जाएगा। तो इसमें हम डाल देंगे दो बड़े टमाटर। टमाटर को मैंने छोटा छोटा चॉप कर लिया था। और टमाटर डालते ही अब हम इसमें मसाले डाल देंगे। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ इसमें एक बड़ा चम्मच नमक, एक बड़ा चम्मच हल्दी, आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, एक बड़ी चम्मच धनिया पाउडर और आधी चम्मच ज़ीरा पाउडर। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ किचन किंग। आप किसी भी ब्रांड का सब्ज़ी मसाला या किचन किंग इसमें डाल सकते हैं। तो मैंने इसमें डाला है दो बड़े चम्मच किचन किंग। और अब हम इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और मसाले अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और मसाले जले नहीं, इसके लिए मैं इसमें डाल दूँगी वन फोर्थ कप पानी। प्याज, टमाटर, मसालों को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इसे लगभग तीन से चार मिनट के लिए ढककर पका लेंगे। और बीच-बीच में ढक्कन खोलकर हम इसे चला लिया करेंगे, जिससे हमारे मसाले नीचे से जले नहीं।
तो इसे हम ढककर दो मिनट और पकाएँगे। तो टोटल हमें मसालों को चार मिनट तक ढककर पकाना है। और जैसे ही हमारे मसाले भुन जाए और मसालों में से तेल अलग होने लगे तो हम इसमें डाल देंगे लगभग डेढ़ कप मटर और इसे भी हम मसालों के साथ अच्छी तरह से भून लेंगे। और ढककर लगभग तीन से चार मिनट तक इसे भी हम पकाएँगे। बीच बीच में हम ढक्कन खोलकर चला लिया करेंगे जिससे हमारे मसाले जले नहीं। तो इसे लगभग दो मिनट के लिए हम और फ्राई करेंगे जिससे हमारे मटर सॉफ्ट हो जाए। और जैसे ही मटर सॉफ्ट हो जाएगा तो मैं इसमें डाल दूँगी उबले हुए आलू। तो मैंने इसमें डाले हैं चार से पाँच मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू। और इसे भी हम मसालों और मटर के साथ अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो लगभग तीन से चार मिनट के लिए हम इसे ढककर पकाएँगे और बीच में ढक्कन खोलकर हम इसे चला लिया करेंगे। तो तीन से चार मिनट के बाद हमारे मसाले और सब्ज़ी बिल्कुल अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं। तो अगर आप आलू टमाटर की सूखी सब्ज़ी खाना चाहते हैं तो ये सब्ज़ी बिल्कुल तैयार है, लेकिन हम ग्रेवी वाला आलू मटर की सब्ज़ी बना रहे हैं, इसलिए हम इसमें डालेंगे पानी। तो मैंने इसमें डाला है एक बड़ा कप पानी। अगर आपको पतली ग्रेवी चाहिए तो आप इसमें और भी ज़्यादा पानी डाल सकते हैं। तो इसे भी हम लगभग पाँच मिनट के लिए ढककर पका लेंगे, जिससे सब्जियों में मसालों की खुशबू अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। और इसमें लास्ट में हम डाल देंगे धनिया पत्ता। धनिया पत्ता डालते ही सब्ज़ी में एक धनिया का बहुत ही अच्छा फ्लेवर ऐड हो जाता है, जो सब्ज़ी का टेस्ट और भी बढ़ा देता है।
और अगर आपके पास धनिया पत्ता ना हो तो आप इसमें कसूरी मेथी भी ऐड कर सकते हैं। कसूरी मेथी का फ्लेवर इस सब्ज़ी को काफ़ी इन्हेंस करता है।
तो ये देखिए आलू मटर की सब्ज़ी बनकर तैयार हो गया है और मैंने इसका ग्रेवी ज़्यादा पतला नहीं रखा है, लेकिन आप अपने अकॉर्डिंग ग्रेवी को पतला या गाढ़ा रख सकते हैं। तो चलिए अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो आलू मटर की सब्ज़ी रोटी, पूड़ी, परांठा या चावल सभी के साथ बहुत अच्छी लगती है। तो अगर किसी भी रीज़न में आपको मेरी बनाई हुई रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना ना भूलें।